जै मातादी दोस्तों कैसे हैं आप सबका हमारे चैनल पंडित क्यान में स्वागत है आटे की ये साथ गोलियां कर देंगी आपको माला माल आए चानल लेते हैं इसके बारे में शीव पुरान के अनुसार भगवान शीव की इच्छा से ही इस स्ष्ष्टि का निर्मान ब्रह्माजी द्वारा किया गया था भगवान शीव को देवो के देव महादेव भी कहा गया है और अगर उनकी कृपा होती है तो कुंडली के सभी दोश तुरंद खत्म हो जाते हैं भिगड़े हुए काम बन जाते हैं और किसी भी प्रकार के कोई परिशानी नहीं होती है तो आज मैं आपको एक ऐसा उपाई बताने जा रहे हूँ जो भगवान शीव से सम्मंदित हैं ये एक साधरन सा उपाई है जो इस परकार है प्राथकाल ब्रह्म मूरत में उठकर अपने नित्य कर्म स्नानादे करके सूर्य को जल अर्पित करें जल जढ़ाने के बाद घर के मंदिर में ये किसी अन्य शीव मंदिर में जाए अपने साथ गिहू का आटा और पानी ले जाए और मंदिर में पहुँचकर आटे में पान में या तालाब में या फिर ऐसे जगह विसरजित कर लें जहां मचलियां हो ऐसा करने से व्यक्ति को बहुत पुन्य मिलता है और भगवान शिव की कृपा होती है इस उपाई को करने वाला व्यक्ति कभी भी धन सम्मंदी समस्याओं से नहीं घिरा रहता उसके जल्द से हमारी आज की वीडियो उम्मीद करती हूं दोस्तों कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसे समस्या का समाधान चाहते हैं त दोस्तो हमारी चैनल पंडित क्यान को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय माता दी।